Hi friends, welcome to the Sumitra's kitchen. तो आज हम यहाँ पर बहुत सारी इधर उधर की बातें नहीं करेंगे, सीधे मुद्दे पे आते हैं। फूल गोभी के क्रिस्पी करारे दिखने वाले और मुलायम खाने में पराठे बनाएँगे, साथ में बनाएँगे अमरूद की एक अमेजिंग चटनी। तो चलिए तैयारी कर लेते हैं। आटा गूंथने के लिए मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा लिया है दो कप, साथ में डाला है वन फोर्थ कप मैदा, ताकि पराठे जो है बिल्कुल मुलायम बने। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ टू टी स्पून दूध की मलाई और नमक वन टीस्पून और इन सभी चीज़ों को हम खूब अच्छे से आटे के साथ में मिक्स करेंगे ताकि इक्वली मलाई नमक जो है खूब अच्छे से पूरे आटे में मिक्स हो जाए। उसके बाद में हम थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी डालते हुए एक आटे का बहुत ही अच्छा सा डो बनाकर तैयार कर लेंगे। आटे को बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं गूंथना है, नहीं तो पराठे बहुत ज़्यादा कड़े बनते हैं। तो इसलिए यहाँ पर गोभी के पराठे या मूली के पराठे, आप किसी के भी पराठे बनाएँ तो आटा हमेशा सॉफ्ट लगाकर ही तैयार करें। और इसे अब हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे कम से कम 20 मिनट के लिए ढककर। अब तैयारी करते हैं अमरूद की चटनी बनाने की। ये चटनी बिल्कुल लाजवाब बनती है, सभी पराठे पूरी के साथ या किसी और चीज़ के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए यहाँ पर हमने अमरूद चुना है जिसके अंदर बीज बिल्कुल भी नहीं है। साथ में यहाँ पर ऐड करेंगे हम अदरक, हरी मिर्च और लहसुन। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसमें से लहसुन स्किप कर सकते हैं। मिक्सर ग्राइंडर में हम छोटे-छोटे टुकड़े करके अमरूद को डाल देंगे। ये अमरूद की चटनी ना बहुत अच्छा लगता है। ये किसी भी पराठे के साथ में या दूसरे किसी के साथ भी आप इसे आराम से खा सकते हैं। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अमेजिंग है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि छोटे बीजों वाले ही अमरूद लेंगे ताकि पीसते समय भी ज़्यादा उसमें दरदरा ना रहे। अब यहाँ पर लहसुन को, अदरक और हरी मिर्च को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर डाला है ताकि ये इजीली आसानी से पिस जाए। अगर अमरूद आप थोड़े से कच्चे लेंगे तो चटनी बहुत अच्छी बनती है, अंदर से लाल वाले अमरूद न लें। इसके साथ में ही हम यहाँ पर ऐड करेंगे धनिया की पत्ती, चाहे तो थोड़ी सी पुदीना की पत्ती भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मैं वन टीस्पून जीरा, साथ में डालेंगे सफ़ेद नमक, काला नमक और थोड़ा सा खटाई के लिए डाल रही हूँ इमली। और यहाँ पर मैंने चीनी की जगह पे गुड़ का इस्तेमाल किया है, आप अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पर इसे दरदरा भी पीस सकते हैं या जिस तरह मैंने एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार किया है ऐसा भी कर सकते हैं। तो ये हमारी अमरूद की चटनी बनके तैयार है। अब हम बनाते हैं हमारे पराठे के लिए एक स्टफिंग बनाकर तैयार करेंगे, क्योंकि हम गोभी का paratha बना रहे हैं। तो पहले मैंने यहाँ पर अदरक और हरी मिर्च और धनिया पत्ती, इन तीनों को ना एक साथ बहुत ही बारीक बारीक मैं यहाँ पे चॉप कर लूँगी, क्योंकि हम पराठे बनाएंगे तो इन सभी चीज़ों का बहुत ज़्यादा बारीक पीसना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो पराठे बनाते समय ये फट सकते हैं।
सीज़न में मिलने वाली सभी सब्जियाँ का इस्तेमाल खाने में ज़रूर किया जाना चाहिए। इससे हमें जो है नेचुरल विटामिन्स की कभी भी कमी नहीं होती है। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का फूल गोभी लिया है। इसके काटने का सही तरीका है, पीछे से पहले डंठल को निकाल कर अलग कर देंगे और उसके छोटे छोटे जो फूल हैं उसे अलग काट कर निकाल देंगे। अब मैंने यहाँ पर एक किसनी लिया है और इसे अच्छे से हम कीस कर इसके बिल्कुल बारीक इसे कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने सभी गोभी के जो फूल हैं इसे अच्छे से कीस लिया है। अब बारी आती है, इसमें से हम पानी निकालेंगे। पानी निकालने के लिए दोनों हाथों में फूल गोभी के इसको बीच में रखेंगे और दोनों हाथों से खूब अच्छे से दबा कर इसमें से पानी निकालेंगे। क्योंकि एक मतलब किसी भी सब्ज़ी में ना उसकी एक अपनी नेचुरल जो इसमें वाटर होता है, इसे निकालना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो हमारे पराठे जो है वो चिपक सकते हैं। उसमें आप फीलिंग भरते समय उसमें कुछ प्रॉब्लम भी हो सकती है, फट सकता है। तो इसलिए ये वाला जो स्टेप है बहुत ही ज़रूरी है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर दो तीन मिनट के लिए छोड़ दें, उसके बाद खूब अच्छे से निचोड़ कर पानी निकाल लें। बिल्कुल ऐसा ही भुरभुरा जब तक ना हो जाए तब तक इसे दबाकर पानी निकालना है। अब जो हमने यहाँ पर हरी मिर्च, अदरक और धनिया का जो एक मसाला तैयार किया था, इसे हम गोभी के उसमें मिला देंगे। साथ में ऐड करेंगे यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा काला नमक, लाल मिर्च का पाउडर मिलाएँगे और यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून अजवाइन मिलाया है और इन सभी चीज़ों को खूब अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पर एक चीज़ और मैं मिला रही हूँ, वो है घर का बना हुआ गरम मसाला। थोड़ा सा यहाँ पर डाल सकते हैं स्वाद को एनहेंस करने के लिए और आप चाहें तो यहाँ अमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। उसके बाद में हम इन सभी चीज़ों को गोभी के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे छोड़ेंगे नहीं, इसे तुरंत ही हम paratha बनाना शुरू करेंगे, नहीं तो जो स्टफिंग है उसमें हमने नमक मिलाकर रखा है वो बहुत ही जल्दी फिर से पानी छोड़ना शुरू कर सकता है। आटा हमारा बहुत अच्छे से लग के तैयार हो गया है। अब मैं क्या कर रही हूँ कि इसमें मोटी-मोटी लोइयाँ निकाल लूँगी, इसके पेड़े बना लेंगे। Paratha बनाने के लिए ध्यान देने वाली बात यह है कि आटे की जो लोई होती है ये थोड़ी सी नॉर्मल जो मीडियम जो आ, मतलब कि रोटी की जो साइज़ होती है ना, उससे थोड़ी सी बड़ी ही लेनी चाहिए, नहीं तो उसमें स्टफिंग भरने के बाद अगर आप बेलेंगे बहुत ज़्यादा पतला होने से वो फट सकता है। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ से थोड़ी सी बड़ी यहाँ पर एक लोई ली है और उसकी मैं वाटी बना रही हूँ। वाटी बनाने के बाद में मैं यहाँ पर तीन चम्मच स्टफिंग डाल रही हूँ अंदर और इसे उंगली से दबाते हुए खूब अच्छे से इसे हम बंद कर देंगे। आपस में आटे को चिपकाते हुए एक पोटली जैसा तैयार करेंगे।
और इसे घुमाकर फिर से गोल पेड़ा बना लेंगे। हाथ में सूखा आटा ज़रूर इस्तेमाल करें। उसके बाद में हम पीड़े पर आटा डालकर पराठे को छोटे छोटे आकार में बेलेंगे। बेलने का सही तरीका यही है, किसी भी स्टफ़ पराठे को बेलने के लिए बहुत ही हल्के हाथों से इसे बेलना पड़ता है, बहुत ज़्यादा दबाकर इसे ना बेलें। तो ये देखिए हमारा कितना बढ़िया paratha बन के तैयार है मीडियम साइज़ का। अब इसे हम गरम तवे पर डालेंगे। बिल्कुल ठंडे तवे पर न डालें, जिससे क्या होता है ना कि paratha बहुत ज़्यादा कड़ा हो जाता है। तो तवा बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। जब तक ये paratha सीखता है, तब तक हम दूसरी स्टफिंग भी भर के तैयार कर लेते हैं। तो गोभी जो है अच्छे से उसमें ठास कर भरे, ताकि जो है अंदर जो पोटली है वो खाली ना रहे। अगर पोटली अंदर से खाली यानी कि ढीली रही तो बेलने में जितनी परेशानी होगी और paratha फट सकता है। तो यहाँ पर भी मैं एक मीडियम साइज़ का paratha बनाकर मैं तैयार कर रही हूँ। अब पराठे को हम दोनों साइड से बहुत अच्छे से हम सेंक लेंगे। सेंकने के बाद में यहाँ पर हम लगाएँगे घी। आप चाहें तो खाने वाला आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हैं उस ऑयल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बटर से भी पराठे को सेका जा सकता है। उसके बाद में दोनों साइड में हम खूब अच्छे से घी, तेल या बटर लगाकर पराठे को क्रिस्पी करारे पराठे बनाकर हम तैयार करेंगे। तो देखिए हमने कितना अच्छा गोभी का paratha बनाकर तैयार कर लिया है और ये अच्छा खासा मोटा सा paratha बनके तैयार है। अब इसी तरह हम दूसरा paratha भी सेंक कर तैयार कर लेंगे। ऊपर से दिखने में कितना क्रिस्पी करारा है, लेकिन खाने में ये बहुत ही मुलायम गजब का है, बहुत ही यमी टेस्टी बना है। इसके जो स्टफिंग का मसाला है इसे तैयार करना ही बहुत मतलब ट्रिकी है। इसे आप ज़रूर अच्छे से तैयार करें तो पराठे खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। और ये अमरूद की चटनी के साथ में जब मैंने ये पराठे को परोसा तो paratha खाने में तो और भी अच्छा लग रहा था। आप चाहें तो यहाँ पे दही के साथ बूंदी का रायता भी बना सकते हैं या हरी धनिया पत्ती की सिंपल चटनी के साथ या सॉस के साथ भी खाया जा सकता है। तो रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, खूब सारा शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब देखिए यहाँ पर मैं एक paratha आपको तोड़कर दिखा रही हूँ, कितना मुलायम और क्रिस्पी बना है। ये खाने में अमरूद की चटनी के साथ में तो अमेजिंग और गजब ही लग रहा है। तो ये रेसिपी को इस बार आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली बार किसी Winter special recipe में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।